आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant agnihotri, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे china और taiwan के इशू की। बहुत अच्छे से एक एक चीज हम जानेंगे, पूरा हिस्ट्री, पूरा इतिहास देखेंगे। एक्चुअली हम ऐसा क्यों कर रहे हैं भाई, china के वॉर प्लेन्स लगातार taiwan में घुस रहे हैं। तो हम इस करंट अफेयर को भी खत्म कवर करेंगे, लेकिन इससे पहले हम china taiwan इशू को पूरा कवर करते हैं। हिस्ट्री कहाँ से शुरू हुई, इतिहास कहाँ से, क्यों china taiwan, china कहता है taiwan हमारा है। दोस्तों हमारा ऑफिशियल पेज लॉन्च हो गया इंस्टा, इंस्टा का हमारा ऑफिशियल पेज है और यहाँ पे हम सारे के सारे प्रोसेस है, जैसे जो भी अनाउंसमेंट है, रिक्रूटमेंट हो गया, अपडेट्स हो गया, न्यूज़ हो गया, वीडियोस हो गया, ये सब हम यहाँ पे डालेंगे। और आपको पता ही हमारे UPSC के शानदार Courses आते हैं, तो डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, आप वहां से यहाँ पे आ सकते हैं। तो भाई taiwan क्या है, पहले तो हम ये देख लेते हैं। छोटा सा एक आइलैंड है, लगभग पैंतीस हजार स्क्वायर किलोमीटर का है, माउंटेनियस इलाका है, 75% पहाड़ों से ही कवर्ड है पूरा का पूरा, ठीक है। अभी काफी डेवलप्ड है taiwan, कैपिटल इसकी तैपई। और यहाँ पे हान चाइनीज, जैसे china में भी हान की जो हान चाइनीज है वहां पे बहुत ज्यादा, सबसे ज्यादा, यहाँ पे भी एथनिक ग्रुप्स हान ताइवानी सबसे ज्यादा है, 95%। और रिलीजन की बात करें तो बुद्धिज्म यहाँ पे सबसे ज्यादा 35% फॉलो किया जाता है। फिर टाओइज्म भी है, नो रिलीजन 18% है, टाओइज्म 33% फॉलो किया जाता है। ये चीज है। सिंगल लेजिस्लेटिव असेंबली है यहाँ पे, मतलब सिंगल हाउस है यहाँ पे, यहाँ पे डबल हाउस नहीं है। फिर उसके बाद अगर यहाँ पे लेजिस्लेट लेजिस्लेचर की बात करें तो लेजिस्लेटिव युआन है, सिंगल ही हाउस है यहाँ पे। अब दोस्तों taiwan की अगर बात करें तो china कहता है taiwan हमारा है। अब china ऐसा कहता क्यों है? देखिए अगर अर्लीस्ट हिस्ट्री की बात करें तो जैसा कि हर जगह हुआ है, यहाँ पे तीस हजार साल पहले taiwan जो है वो इनहेबिट होने लगा, लेकिन सिक्सटीन्थ सेंचुरी में इसको रिकग्निशन मिला। बाकी तो सब यहाँ पे पहले आदिवासी रहते थे, छह हजार साल पहले सब यहाँ पे आदिवासी आइलैंड में सब जो भी, क्योंकि आइलैंड है छोटा सा, अब जो भी यहाँ पे पेड़ पत्ते पौधे और जो पहाड़ थे वहां से अपना गुजर बसर करते थे। लेकिन सिक्सटीन्थ सेंचुरी के आसपास चीजें बदली। कैसे चीजें बदली आपको बता दूं। पहले तो ये है, देख सकते हैं ना, ये आप, ये छोटा सा taiwan है, ठीक है। पहले तो आप समझिए लोगों को पता भी नहीं था china के बारे में। taiwan में जो लोग रहते थे उनको पता भी नहीं था कि भाई china भी है, कोई ऐसा देश भी है। लेकिन ये चीजें कब बदली? जब पुर्तगाली यहां पे आए। देखिए पुर्तगाली जो हैं यूरोपियंस जो हैं वो भारत को ढूँढने निकले थे और उन्होंने इस प्रोसेस में बहुत सारे छोटे छोटे आइलैंड, छोटे छोटे देशों को ढूंढ लिया। तो 1544 में जब पुर्तगाली सी फेरर्स यहाँ पे आए, पहले taiwan को फर्मोसा बोला जाता था, मतलब ब्यूटीफुल आइलैंड, taiwan इला फर्मोसा। पहले इसका नाम taiwan नहीं था, बाद में पड़ा, वेस्टर्नर्स ने यह नाम दिया है, ठीक है। वर्ल्ड वॉर टू के बाद इसका नाम taiwan पड़ा। तो बहुत ही खूबसूरत आइलैंड है, यहाँ पे पुर्तगालियों ने इसको नाम दे दिया। पुर्तगाली पहले थे भाई, वास्को डगामा भी पहला आया, पहले आया था भारत। मसाले की खोज में जितने भी यूरोपियंस थे वो आए भारत, इधर साउथ ईस्ट एशिया भी गए। साउथ ईस्ट एशिया में भारत से ज्यादा बढ़िया मसाले मिलते थे, जैसे British, Dutch East India Company South East Asia भी गए। और फिर ये एक बफर जोन भी यहाँ पे था, स्ट्रैटेजिक पॉइंट भी था कि यहाँ पे पोर्ट वोर्ट, ये छोटे छोटे आइलैंड्स हैं, पोर्ट्स बना लेंगे और बढ़िया हमारी ट्रेडिंग होगी। तो ये चीज रहा। फिर यहाँ पे डच ईस्ट इंडिया कंपनी आई। डच ईस्ट इंडिया कंपनी में भारत में तो बहुत ज्यादा नहीं चली, भारत में तो निकल गई, लेकिन डच जो थे ये गए, ये ईस्ट इंडिया कंपनी, वही मैंने बताया ना कि जैसे ही पुर्तगाली भारत आए तो उसके बाद एक एक्सप्लोरेशन से शुरू हो गई कि भाई भारत को ढूंढो, क्योंकि इधर रास्ता, जमीनी रास्ता ऑटोमन एम्पायर के बाद बंद हो गया था, वहाँ पे बड़ी दिक्कत हो गई थी, अनसेफ पैसेज था, तो समुद्री रास्ते से भारत को ढूंढा ढूंढा गया। तो फिर डच ईस्ट इंडिया कंपनी वाले निकले, लेकिन डच ईस्ट इंडिया कंपनी पहले इंडिया नहीं आई, पहले इधर गई, पहले इंडोनेशिया और इधर साइड गई। तो ये पहुँचे taiwan और taiwan को अपनी कॉलोनी बना लिया, क्योंकि भारत में वैसे ही बहुत ज्यादा कंपटीशन था। यही तो कहता है जहाँ बहुत ज्यादा कंपटीशन है उसको छोड़ के कोई नई चीज अपनाओ, वो कमाल का काम करेगी। तो डच ईस्ट इंडिया कंपनी जो है यहाँ पे स्मॉल कॉलोनी बनाई और taiwan जो है वो डच की कॉलोनी हो गया। तो भैया ये डच की कॉलोनी हो गई फिर उसके बाद, ठीक है, डच यहाँ पे आ गए। अब तब यहाँ पे इन्होंने ताइनान बोला, तब भी taiwan नहीं, ताइनान बोला। और बहुत ऐसा नहीं कि बहुत ही एकदम खूब लोग आ गए, भरे भूरे एकदम भरे पड़े हैं, ना ना ऐसा नहीं, कम ही लोग आए थे। और उस समय भी देखिए हान चाइनीज का इमाइग्रेशन यहाँ पे ऑलरेडी शुरू हो चुका था। जब डचेज आए ना तो हान चाइनीज यहाँ पे आ चुके थे। अच्छा, भारत में, ये भारत कह रहा हूं, china में भी प्रॉब्लम हो रही थी। china में इसी दौरान मिंग और चिंग डायनेस्टी आपस में लड़ रहे थे, ठीक है। अब फाइनली दोस्तों क्या होता है कि चीजें चलती हैं। डच को इस डच जो डच थे वो ताइजोवन बोलते थे, और उसके बाद फिर मैंडरिन में बाद में इसको taiwan बोला गया। डच यहाँ से sugar, rice, pepper, silk, satin सब कुछ भेजते थे, बहुत जबरदस्त। अब हम ये देखते हैं कि चिंग और मिंग डायनेस्टी में शुरू होता है युद्ध। मिंग डायनेस्टी थी, चिंग डायनेस्टी आई, चिंग डायनेस्टी ने मिंग डायनेस्टी को ओवरथ्रो किया। कॉक्सिंगा जो कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लीडर था china का, जिंग चेगोंग बोला जाता है, ये china की मिंग डायनेस्टी का सपोर्टर था। लास्ट मिंग एम्परर जो है वो मांचू से, मतलब उसको ओवरथ्रो कर दिया मांचू वॉरियर्स ने 1644 में, ठीक है। अब उसके बाद ये क्या किया इसने, जो ये जितने भी फेलो सपोर्टर्स थे उनको गैदर किया और भाग गया नया taiwan जो अभी नया आइलैंड है, ठीक है। तो वहाँ पे इसने अपने लोगों को बनाया और यही बताया कि भाई उस समय जो चिंग डायनेस्टी है, हमारा एक ही मकसद है कि उनको उखाड़ फेंके। और इसने ताइजोवन का नाम चेंज किया एनपिंग, और बाद में मलेरिया से मर गया। ये चीज है। 21 साल तक ये रहा, 21 साल तक इसके पास रहा। और फाइनली हम देखते हैं कि चिंग डायनेस्टी ने भी सोलह सौ तिरासी आते आते आइलैंड को अपने पास ले लिया। That's it. Qing dynasty ने पूरा का पूरा taiwan अपने पास ले लिया। सोलह सौ तिरासी से लेकर अठारह सौ पंचानवे तक ये चिंग के पास रहा, चिंग डायनेस्टी के पास रहा taiwan इनके पास। अब क्या हुआ? अब होता है खतरनाक चीज। चिंग डायनेस्टी के पास अब taiwan था, यानी कि taiwan ऑफिशियली अब china के पास आ गया। तब लोगों को पता चला अच्छा china भी कुछ है। लेकिन इसके बाद होता है जापान का कहर। जापान देखिए 1700 से लेकर 1800 तक great embarrassment for China. China Russia से हारा, जापान से हारा, वेस्टर्न वेस्टर्न से हारा, सबसे हारा, ब्रिटिश से हारा, ओपियम वॉर हुए इसी दौरान। china की बहुत बुरी हालत हो गई, लोग यहाँ पे गरीब हो गए जो एक समय बहुत अमीर हुआ करते थे। चिंग जो यहाँ पे एम्परर थे जितने भी, वो कठपुतली थे वेस्टर्नर्स की। ऊपर से जापान जो है वो बहुत ही खतरनाक ताकत बन के उभरा। मेजी रेस्टोरेशन आया 1868 में। 1890 आते आते जापान पूरी तरीके से बदल गया। जापान ने अपनी इकोनॉमी खोली, जापान की आर्मी भयानक। जापान गया china में, मार दिया उठा के। अठारह सौ चौरानवे पहली साइनो जापानीज वॉर होती है, जापान जीत गया और पूरा का पूरा जो ये एम्पायर था ये इनके पास आ गया। अब जापान ने china पे भी बहुत कहर बरपाया और इधर हम ये देखते हैं कि यहां पे भी taiwan जापान के पास आ गया, ठीक है। और जापान जो है वो taiwan के पास, taiwan जो है वो जापान के पास रहा। इसी दौरान कुछ चाइनीज टाउन जो है जैसे चियाई, शिंची, तैपई, भाई अर्बनाइजेशन भी तो होगा ना, इसका उदय होता है। इंपॉर्टेंट टेम्पल्स, मंदिर, क्योंकि भाई बुद्धिज्म, बुद्धिस्ट साइट है ये। साउथ ईस्ट एशिया में आपको बहुत सारे बुद्धिज्म टेम्पल्स मिलेंगे, ये चीज है। लेकिन लॉलेसनेस थी, लॉ, लॉ नहीं था यहाँ पे, क्योंकि देखिए गरीबी बहुत ज्यादा थी, करप्ट सिस्टम था, जुडिशियल सिस्टम भी काफी करप्ट था, लूटना, डकैती, ये सब बहुत ही आम बात थी एक दूसरे पे। taiwan मतलब एक अनस्टेबल था। अब हम ये देखते हैं कि वही कि जैसे ही जापान आया, जापान के पास taiwan आया, चाइनीज को भगा दिया चिंग डायनेस्टी को, तो china में भी रेवोल्यूशन शुरू होने वाला है। जो चाइनीज थे वो परेशान हो गए थे, उन्होंने बॉक्सर रेवोल्यूशन अठारह सौ निन्यानवे में शुरू किया कि जितने भी जापानी और ये वेस्टर्नर्स इनको मार के भगा देंगे। हालांकि उसमें भी china को हार झेलनी पड़ी, लेकिन वो एक शुरुआत थी, क्योंकि अब china में रेवोल्यूशन आएगा। इधर सन यात सेन आ गए, एक डॉक्टर, एक विजनरी सन यात सेन आ गए हैं, उन्होंने कुओमिंटांग पार्टी बना ली और 1911 में china में रेवोल्यूशन आ गया, जिनहाई रेवोल्यूशन, ठीक है। तो china में इतने समय का जो दो हजार, दो ढाई हजार सालों का ये जो राजा महाराजाओं का पीरियड था, इसको ओवरथ्रो कर दिया। लेकिन उस समय china जो है वो छोटे छोटे पार्ट्स में डिवाइड हो गया, ठीक है।
ये china की बात हुई। अच्छा, अब taiwan में क्या हो रहा था? देखिए, अठारह में फ्रांस जो है ये china के ऊपर लड़ रहा था, वियतनाम के ऊपर, ठीक है। तो आ, काफी दिक्कत, कुछ पार्ट इसने ऑक्यूपाई किया, लेकिन अल्टीमेटली ये सब कुछ गया जापान के पास। ये चीज है। वर्ल्ड वॉर टू तक जापान जो है वो taiwan के पास ही रहा। साउथ ईस्ट एशिया को जीतना था तो जापान taiwan को ही यूज करता था। जितने भी प्रिजनर्स, भाई जापानी तो पूरे पागल थे ना, उन्होंने china के साथ, china ऐसा हत्याकांड चला कि क्या बताएं। तो जितने भी प्रिजनर, जितने भी कैदी china जापान पकड़ के लाता था वो सब यहीं पे ही उठा के फेंक देता था। बहुत सारे लोग यहाँ पे मर गए, मैल न्यूट्रिशन, बीमारियों से मर गए, क्योंकि था तो एक आइलैंड ही। दो लाख से ज्यादा जो ताइवानीज हैं उन्होंने जापान की आर्म्ड फोर्सेज में अपनी सर्विसेज दी। वर्ल्ड वॉर टू खत्म हुआ और फाइनली जापान को हार झेलनी पड़ी और जापान जहां पे भी जापान की कॉलोनी थी वहां से वो हट गया। अच्छा, अब यहां पे देखिए क्या हो रहा है। यहां पे हो ये रहा है कि china में कम्युनिस्ट पार्टी बन गई थी 1921 में। इधर रशिया में रेवोल्यूशन आया, रशियन रेवोल्यूशन, और 1921 में बन गई कम्युनिस्ट पार्टी 1921 में। अब देखिए हुआ क्या कि china छोटे छोटे पार्ट्स में डिवाइडेड था। जब तक सन यात सेन थे उन्होंने बड़ी कोशिश की, लेकिन सन यात सेन के मरने के बाद चियांग काइशेक आ गए। चियांग काइशेक ने सत्ता संभाल ली। अब जैसे ही चियांग काइशेक ने सत्ता संभाली, शुरुआत में तो कम्युनिस्टों से उन्होंने हाथ मिलाया, लेकिन बाद में उन्होंने बोला सबको साफ करो, भगा भगा के मारेंगे इन कम्युनिस्टों को और कोई कुछ भी नहीं कर पाएगा। तो हम ये देखते हैं कि कम्युनिस्ट जो हैं वो भागे इनसे बचने के लिए, ठीक है, लड़ाई शुरू हुई। लेकिन फिर 1937 में, 1937 में फिर से जापान ने china को इन्वेड कर दिया, सेकेंड साइनो जापानीज वॉर। तो कम्युनिस्टों और ये जो कुओमिंटांग पार्टी, इन दोनों ने हाथ मिला लिया कि हम दोनों मिलके इस फोर्स का सामना करेंगे। 1945 में जापान की हार हुई। अब जैसे ही जापान की हार हुई, फिर से कुओमिंटांग पार्टी और कम्युनिस्ट पार्टी जो है वो अलग हो गई और एक दूसरे से लड़ने लगी। चार साल तक china में सिविल वॉर चलता है। किसी ने सपने ने भी नहीं, ये नहीं सोचा था कि china की कम्युनिस्ट पार्टी जीत जाएगी, क्योंकि देखिए china की अगर आप, आप इतिहास देखो ना, 1911 में भाई यहां पे सही हक किसका है? सही हक तो चियांग काइशेक का है, क्योंकि सन यात सेन अपनी पार्टी लेके आए। लेकिन क्योंकि सोवियत ने, भाई जिसका जिसकी ताकत है उसी का सिक्का चलेगा, तो क्योंकि सोवियत ने china की china की जो कम्युनिस्ट पार्टी को खूब हथियार सप्लाई किए, खूब सपोर्ट दिया, हरा दिया। 1949 अक्टूबर 1949 माओ जेडोंग ने तियाननमेन स्क्वायर से लाल झंडा फहरा दिया, खेल खत्म, इट्स ऑल ओवर. कॉन्फ्यूशियस का देश अब कम्युनिस्टों की चपेट में आ गया, लैंडलॉर्ड्स को मारा गया, पीटा गया।
बंटवारा हुआ, काफी लोगों को जमीन बांटी गई, गरीबों को ज्यादा ताकत दी गई, सर्वहारा वर्ग उभर के आया, माओ जेडोंग नए लीडर बने। अब चियांग काइशेक को पता था कि भाई देखो बहुत मुश्किल होने वाली है। वर्ल्ड वॉर टू के दौरान जापान ने taiwan को पूरा बर्बाद कर दिया था, अमेरिका ने भी बहुत, क्योंकि भाई जापान और अमेरिका तो कट्टर दुश्मन थे। 1941 के दिसंबर में 8 दिसंबर को जापान ने पर्ल हार्बर पे अटैक किया और अमेरिका फिर वर्ल्ड वॉर टू में आ गया। तो जहां पे भी जापान की कॉलोनीज थी अमेरिका रेड करता था, और taiwan तो जापान की बहुत इंपॉर्टेंट कॉलोनी, तो taiwan पे अमेरिका ने बहुत रेडिंग की, बहुत लोगों की जानें गई। अब 1945 से लेकर 1975 तक क्या हुआ भाई, चियांग काइशेक भागे यहां से, भागे कि किसी भी, क्योंकि अगर हम यहां रहेंगे तो कम्युनिस्ट हमको मार डालेंगे। तो भाई चियांग काइशेक ने चाइनीज कुओमिंटांग पार्टी जो है वो निकले वहां से, और उसके बाद उन्होंने taiwan में जाके शरण ली। और taiwan के लोगों ने भी चियांग काइशेक को, क्योंकि उनको भी लीडर की जरूरत थी, तो इन्होंने इनको अच्छे से क्या कि हाँ आप रूल करिए। लेकिन दिक्कत ये हो गई, देखिए नाइनटीन सिक्सटीज में जैसे ही चियांग काइशेक आए भाई उन्होंने कमाल का काम किया। मतलब समझिए कि शुरुआत में तो भाई taiwan जो है उसमें रैपिड इकोनॉमिक ग्रोथ हमको देखने को मिलती है, इंडस्ट्रियलाइजेशन देखने को मिलता है, तो taiwan मिरेकल के नाम से भी जानते हैं। लेकिन नाइनटीन एटीज आते आते दोस्तों करप्शन बहुत ज्यादा था। देखिए ये डिक्टेटरशिप थी, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी जो है वो चियांग काइशेक के खिलाफ खड़ी नहीं हो सकती थी, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी, सबको बैन कर दिया, फ्रीडम ऑफ स्पीच थी नहीं, तो लोगों में डिसकंटेंट बढ़ने लगा। 1975 में चियांग काइशेक की मृत्यु हो गई, इनके बेटे आए, लेकिन उसके बाद जो चियांग चिंग कुओ थे इनके बेटे वो भी मर गए। अमेरिका ने, क्योंकि अब अमेरिका china के साथ जा रहा था, पहले अमेरिका ने china, क्योंकि china एक कम्युनिस्ट कंट्री था, तो china से सारे रिलेशन खत्म कर लिए थे। लेकिन फिर रिचर्ड निक्सन आए, हेनरी किसिंगर, तो अब इन दोनों ने क्या किया कि माओ जेडोंग से दोबारा रिलेशन जो है वो स्टैब्लिश किए। अब इसके लिए इनको taiwan से रिश्ता तोड़ना पड़ा। क्यों तोड़ना पड़ेगा? वन चाइल्ड पॉलिसी समझो, वन china पॉलिसी समझो। इसलिए तोड़ना पड़ेगा क्योंकि देखो चियांग काइशेक जो है वो कहां भागे? taiwan में। अब एक्चुअली में वो taiwan तो china का ही पार्ट रहा है ना, तो इसीलिए जो मेन देखिए यहां पे जो taiwan उसको रिपब्लिक ऑफ china बोला जाता है, और जो बड़ा वाला china है शी जिनपिंग वाला उसको पीपल्स रिपब्लिक ऑफ china बोला जाता है। तो जो taiwan है आज का, जो रिपब्लिक ऑफ china है वो है तो पीपल्स रिपब्लिक ऑफ china का ही। तो शी जिनपिंग बोलता है कि कोई बात नहीं, शी जिनपिंग के china मेन china बोलता है कोई बात नहीं, आज नहीं तो कल हम तुमको ले ही लेंगे, क्योंकि तुम हो तो हमारे ही ना, तुम 1949 में भागे थे वहां पे, सरकार बनाई, लेकिन हो तो हमारे। यही बोलता है, सेम चीज बोलता है taiwan भी, रिपब्लिक ऑफ china भी यही बोलता है, बोलता है कि बेटा किसी दिन हम मेनलैंड china को अपने पास ले लेंगे, तुम हो तो हमारे, और हमारा तो सही अधिकार है क्योंकि हम, हम ही ने ही china को आजाद कराया है 1911 में, हम ही नहीं राजा महाराजाओं से उनके चंगुल से छुड़ाए, तो एक्चुअली में तो हमारा ही है ना china. ये वन china पॉलिसी और यही जो टसल है वो चलती रहती है, ठीक है। लेकिन अभी तक जो china है, अब ध्यान रखिएगा कि करंट अफेयर अभी जब मैं आगे कवर करूंगा, अभी जो इवेंट बताऊंगा ना तो उसमें ये चीज मैं दोबारा दोहराऊंगा, तो इस चीज को भूलिएगा नहीं, वन china पॉलिसी। तो चियांग काइशेक मर गए, इनके बेटे आए, लेकिन अब वही है कि भाई चियांग काइशेक पावरफुल रूलर थे, इनका बेटा नहीं था। अब ये टूटने लगा और 1988 आते आते केएमटी ने अपनी पावर जो है वो लूज कर दी, मार्शल लॉ को लिफ्ट किया गया और फाइनली हम ये देखते हैं कि सारी की सारी पॉलिटिकल पार्टीज अब इलेक्शन लड़ सकती थी। सेमी नया कानून आया, सेमी प्रेसिडेंशियल रिपब्लिक, और अभी 200 से ऊपर taiwan में पार्टीज हैं, यानी कि taiwan अब एक प्रॉपर डेमोक्रेसी हो गया है। ठीक है, तो ये चीज है। तो china में ता, taiwan है, उसने उसमें काफी इकोनॉमिक बूम आया नाइनटीन एटीज तक, आ, लेकिन फिर फाइनेंशियल क्राइसिस भी उन्होंने देखी। ग्रोथ जो है वो स्लोअर रही, लेकिन फिर भी taiwan की बात करें तो फिफ्टींथ है दुनिया में, फिफ्टींथ है, क्योंकि पॉपुलेशन कम है ना, तो जीडीपी पर कैपिटा में फिफ्टींथ है। Civil liberties, education, health care, human development Taiwan में बहुत बढ़िया है, यानी कि taiwan एक प्रॉपर डेमोक्रेसी और china एक कम्युनिज्म है, वहां पे फ्रीडम ऑफ स्पीच है नहीं। तो ये दो ऑपोजिट आइडियोलॉजी है, बहुत खतरनाक है। और अभी जो पॉलिटिकल स्टेटस ऑफ taiwan है बहुत कंटेंशियस है भाई। इस समय भारत, अमेरिका, यूके, ऑस्ट्रेलिया सब taiwan को सपोर्ट कर रहे हैं और china इसी से ही खौरी आया हुआ है कि भाई हम, हमने जब बोला है कि taiwan पे कोई बात नहीं होगी तो तुम्हारी हिम्मत कैसी है कि तुम जाके सपोर्ट करो taiwan का। हमने बोला अगर taiwan को कोई रिकॉग्नाइज करता है तो china तुरंत उससे रिश्ते तोड़ लेता है कि वो हमारा है। रिकॉग्नाइज करने का मतलब यह है कि वो एक अलग कंट्री है, बट वो तो हमारा है ना, हमारा पार्ट है, तो आप कैसे रिकॉग्नाइज कर सकते हो? ये चीज है। तो आ, 1971 में भी जब ये था कि किसको रिकॉग्नाइज किया जाए यूनाइटेड नेशन में, कि पीपल रिपब्लिक ऑफ china को रिकॉग्नाइज किया जाए कि रिपब्लिक ऑफ china जो कि taiwan उसको रिकॉग्नाइज किया जाए, तो सबने पीआरसी चुना। ये चीज है। लेकिन वही है कि अब इस समय चीजें बदल रही हैं। नाइनटीन नाइंटीज़ में taiwan का डेमोक्रेटाइजेशन शुरू हुआ है, कैपिटलिज्म वहां पे आया है, तो अमेरिका का फेवरेट बन गया है वो। taiwan ने इस समय अपने डिप्लोमेटिक रिलेशन एक सौ तिरानवे यूनाइटेड नेशंस मेंबर में से चौदह से बनाए रखे हैं। तभी china की हिम्मत नहीं है कि घुस जाए, क्योंकि जब भी ऐसा होता है इसमें अमेरिका भी एक है, तो अमेरिका देखिए डायरेक्टली तो कोई सपोर्ट नहीं करता है, लेकिन इनडायरेक्ट सबका सपोर्ट है। ये चीज है। अभी क्या हुआ है, अभी की न्यूज क्या है, देखिए पूरा आप इशू समझ गए। तो china अब taiwan को लेके काफी ज्यादा एग्रेसिव हो गया है। taiwan ने बीजिंग से बोला है कि भाई इररेस्पॉन्सिबल प्रोवोकेशन जो है वो आप बंद करिए। चालीस से ज्यादा वॉर प्लेन्स taiwan में देखे गए लगातार चौथे दिन, और इस बार डेढ़ सौ, चौथे दिन डेढ़ सौ एयरक्राफ्ट taiwan के डिफेंस जोन में एंटर किए। अब ये एनालिस्ट का बोलना है कि जो फ्लाइट्स हैं ये taiwan के प्रेसिडेंट को वार्निंग है, क्योंकि अभी आयरलैंड ने नेशनल डे बनाया था, ये चीज है।
तो फॉरेन अफेयर्स मैगजीन में taiwan के प्रेसिडेंट ने साई इंग वेन है, उन्होंने बोला कि भाई देखो, अगर आप ऐसा करते हो, अगर आपको इतना ही युद्ध लड़ने का शौक है और अगर आप हमको ऐसे धमका रहे हो तो इसके डिजास्ट्रस कॉन्सिक्वेंसेस होंगे। पूरी एशिया तबाह हो जाएगा, पूरा एशिया, पीस एंड डेमोक्रेसी खत्म हो जाएगी। ये अथॉरिटेरियन रिजीम बंद करो, हम डेमोक्रेटिक हैं, हम डेमोक्रेसी ही जीतती है, taiwan को कोई झगड़ा नहीं चाहिए। एक साल से लगातार taiwan की फोर्सेस आती जा रही है दोस्तों, इस साल तो बहुत ज्यादा हो गया है। एक जनवरी से लेकर एक सितंबर तक taiwan की टेरिटरी में इतने ज्यादा एयरप्लेन्स घुसे हैं, इतने ज्यादा कि क्या बताएं। china के अभी china का जो मिशन है उसमें 34 J sixteen fighters, 12 nuclear capable H six bombers, मतलब अगर ये हमला कर देना तो taiwan एक दिन के अंदर साफ हो जाएगा, खत्म। टोटल छप एक दिन में छप्पन एयरक्राफ्ट और टोटल चार दिन लगा ले तो डेढ़ सौ से ज्यादा बार यहां पे आ चुके हैं। तो यही बता रहे हैं, यही आरोप लग रहा है कि china tension कॉज कर रहा है बेकार में, हमको नहीं चाहिए, हम चुपचाप अपना खुश हैं, जबरदस्ती प्रॉब्लम किए जा रहा है। तो एनालिस्ट ने अब यही बोला कि भाई देखो, बीजिंग जो है अब taiwan को लेकर काफी ज्यादा कंसर्न हो गया है, क्योंकि अब पता नहीं उस बीजिंग को ऐसा लग रहा है कि शायद taiwan उनके हाथ से निकल जाएगा। तो ये कहानी है, ये पूरा का पूरा china और taiwan इशू है। अब क्या china और taiwan के बीच में युद्ध होगा? इसकी पॉसिबिलिटी बहुत ज्यादा कम है, बहुत ज्यादा। china कुछ भी कर दे, लेकिन युद्ध की संभावना इसलिए बहुत ज्यादा कम है क्योंकि taiwan को सपोर्ट है, भारत का भी सपोर्ट है, अमेरिका भी अब सपोर्ट में आ गया है। तो china को डर तो है, ये एक वार्निंग है taiwan को कि तुम अपने पंख इतने मत पसारो, जितनी तुम्हारी औकात है उतने में ही रहो। लेकिन हाँ भाई, कहने को कुछ भी हो सकता है, किसी दिन किसी का दिमाग सटक गया तो आप कुछ कर नहीं सकते, लेकिन पॉसिबिलिटी वॉर की कम है, है बट कम है। ये लेक्चर था दोस्तों, हमारे इंस्टा चैनल पे जरूर आए, जो हमने नया अपना ऑफिशियल पेज बनाया है, वहां पे आपको सारी अपडेट्स न्यूज आपको मिलती रहेंगी। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.